हेलो फ्रेंड, आप लोग कैसे हैं? मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो फाइनली दोस्तों, आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग और काफ़ी खास है। अगर आप लोग एक सक्सेसफुल ब्लॉगर बनना चाहते हैं, blogging की दुनिया में नाम कमाना चाहते हैं और blogging करते हुए अर्निंग करना चाहते हैं, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर दोस्तों आप लोग एक नए ब्लॉगर हैं, आप लोगों ने अभी अभी blogging शुरू किया है, तो ये वीडियो शायद आपकी लाइफ बदल दे। कहने का मतलब है दोस्तों कि इस वीडियो में मैं आपको कुछ अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करने वाला हूं, जिसको हमने फॉलो करके लगभग दो महीने के अंदर 1500 डॉलर अर्निंग किया। और साथ ही साथ दोस्तों मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आप लोग किस तरह से अपने ब्लॉग वेबसाइट को बनाएं, कैसे बनाएं, कौन से प्रोसेस को आप लोग फॉलो करें जिससे आप लोग अर्निंग कर सकें और आपका ब्लॉग स्पॉट या आपका ब्लॉग या आपके ब्लॉग के पोस्ट को रैंक करने में दिक्कत ना हो। अगर दोस्तों आप लोग जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर देखें। तो चलिए जान लेते हैं कि हमने लगभग दो महीने के अंदर कितने वेबसाइट को क्रिएट किया और साथ ही साथ हमने गूगल एडसेंस को यूज़ करके कितना अर्निंग किया, ताकि थोड़ा सा आप लोग भी मोटिवेट हो सकें। बगल में मैं आपको कुछ स्क्रीनशॉट भी दिखाऊंगा, जिसको आप लोग देखने के बाद शायद आपके अंदर भी चाहत जाग जाए और आप लोग मेहनत स्टार्ट कर दें। अगर आप लोग मेहनत कर रहे हैं तब तो बहुत ही अच्छी बात है, मेहनत करने वालों को ही कामयाबी मिलती है। जी हाँ दोस्तों, ये हकीकत है, जो लोग भी मेहनत करते हैं वो ज़रूर कामयाब होते हैं। तो चलिए मैं आपको बताता हूं कि हमने कौन से प्रोसेस को फॉलो किया जिससे हमारे ब्लॉग वेबसाइट से इतनी अच्छी खासी अर्निंग हो रही है। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं कि कोई भी चीज़ करने से पहले आपको उसके लिए तैयारी करना बहुत ही ज़रूरी होता है। तैयारी के नाम पे दोस्तों कि अगर मान लीजिए आप लोग ब्लॉग वेबसाइट क्रिएट कर रहे हैं या करने के बारे में सोच रहे हैं, तो सबसे पहले आपको उसके लिए तैयार होना होगा। आप अपने साइट के ऊपर क्या पब्लिश करेंगे, आप अपने साइट को क्यों बना रहे हैं, ये सब सारा कुछ आपको पहले रिसर्च करना होगा, तभी दोस्तों आप लोग एक कामयाब ब्लॉगर बन सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये हकीकत है, जो लोग भी रिसर्च करके काम करते हैं वो ज़रूर कामयाब होते हैं। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं कि हमने कौन से प्रोसेस को फॉलो किया जो आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित होने वाला है। अब दोस्तों यहाँ पे बात रही कि काफ़ी लोग यहाँ पे इंडिया में अभी ऐसे हैं जो कि न्यूज़ देखना, न्यूज़ पढ़ना काफ़ी पसंद कर रहे हैं। यहाँ तक कि दोस्तों मैं भी, अगर मुझे भी कोई भी मान लीजिए व्हाट्सएप पे कुछ भी शेयर करता है तो मैं अगर न्यूज़ रहता है तो मैं ज़रूर उसे क्लिक करके पढ़ता हूँ, भाई आखिर हमारे देश में चल क्या रहा है। ठीक है, ये भी जानना हमारा फ़र्ज़ है और हमको जानकारी होना भी ज़रूरी है कि हमारे देश में आखिर हो क्या रहा है। तो सिंपली दोस्तों हमने चार डोमेन बाय किया और टोटल का टोटल डोमेन जो था न्यूज़ से रिलेटेड था, यानी न्यूज़ वाला वेबसाइट मुझे बनाना था, वो भी उसमें पॉलिटिकल हमें न्यूज़ पब्लिश करना था। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं कि चार डोमेन जो हमने बाय किया, सिंपली हम गए गोडैडी में जाके बाय कर लिए, ऐसा कुछ नहीं है। हमने डोमेन के ऊपर रिसर्च किया। अब दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता दूं, रिसर्च के नाम पे आपको बहुत सारी साइट मिल जाएगी जहाँ से आप लोग डोमेन रिसर्च कर सकते हैं, लेकिन हमने उस तरह का रिसर्च नहीं किया। हमने उस वेबसाइट के ऊपर विजिट किया जहाँ पे एक्सपायरी डोमेन का लिस्ट मिलता है। बहुत ऐसी साइट आपको मिल जाएगी गूगल में, ठीक है, जहां से आप लोग चेक कर पाएंगे कि कौन सा डोमेन कब एक्सपायर हो रहा है, कितने दिन में एक्सपायर हो रहा है और उसे आप लोग कैसे बाय करेंगे। जहां से भी आप बाय करना चाहते हैं वहां से आप बाय कर सकते हैं। लेकिन आप लोग देख सकते हैं कि ये डोमेन कब एक्सपायर हो रहा है। हमने रिसर्च किया, रिसर्च करने के बाद चार डोमेन मुझे मिला जो कि न्यूज़ से रिलेटेड था और हमने चारों का चारों यानी बाय कर लिया। अब दोस्तों यहाँ पे आप लोग कोई भी डोमेन एक्सपायर डोमेन बाय नहीं करें, ठीक है। डोमेन बाय करने से पहले आपको एक चीज़ और देखना होगा कि डोमेन का डीए क्या है, यानी डोमेन अथॉरिटी जो होता है वो क्या है। अगर दोस्तों अच्छा है तो आप लोग उसे बाय कर लें, अगर दोस्तों अच्छा नहीं है तो आप उसे बाय नहीं करें। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं कि एक्सपायरी डोमेन बाय करने से क्या होता है कि आपका जो डोमेन होता है, डोमेन का डीए अधिक होता है, यानी डोमेन अथॉरिटी जो होता है ये अधिक होता है। इससे क्या होता है कि आपका ब्लॉग वेबसाइट जल्द से जल्द रैंक करेगा, आपका जो ब्लॉग का पोस्ट होता है वो जल्द से जल्द रैंक करेगा और साथ ही साथ दोस्तों आपको गूगल एडसेंस का भी अप्रूवल जल्द से जल्द मिल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, ये भी बहुत ही मार्केबल बात मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर आप लोग इस प्रोसेस को फॉलो करते हैं तो आपके साइट के ऊपर ट्रैफिक 110% आएगा। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं कि हमने डोमेन बाय कर लिया और आप सोच रहे होंगे भाई डोमेन बाय कर लिया और न्यूज़ वाला साइट है उसको तो कम से कम एक दिन में 10-15 पोस्ट यहाँ पे पब्लिश भी करना था। जी हाँ दोस्तों, इस पर हम लगभग 3-4 महीना पहले से तैयारी कर रहे थे। हमने यहाँ पे कुछ पोस्ट भी जनरेट करके रखा हुआ था जो कि कुछ पुराना था, कुछ नया था। अब दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि आप लोग कोई भी साइट क्रिएट करते हैं तो उसके लिए आप तैयार रहें। हम भी यहाँ पे तैयार थे। चारों वेबसाइट के ऊपर लगभग हम एक महीने का पोस्ट लेके बैठे हुए थे। जैसे वेबसाइट फुल्ली कस्टमाइज हुआ, हम पोस्ट पब्लिश करना शुरू कर दिए। अब दोस्तों यहाँ पे आप जान जाइए कि अगर आप अपने साइट के ऊपर कंटिन्यू पोस्ट पब्लिश करते हैं, यूनिक पोस्ट पब्लिश करते हैं, तो आपका साइट जल्द से जल्द रैंक करेगा। क्यों रैंक करेगा? क्योंकि दोस्तों आप लोग जब भी कोई भी वेबसाइट क्रिएट करते हैं तो वेब मास्टर टूल में अपने डोमेन को ज़रूर वेरीफाई करते हैं। डोमेन को वेरीफाई करने के बाद वहाँ का जो भी प्रोसेस होता है, साइट मैप, साइट मैप जो कुछ भी होता है आप वहाँ पे करते हैं, ठीक है। करने के बाद दोस्तों आप छोड़ देते हैं कि भाई हमारे साइट के ऊपर भाई अब ट्रैफिक आएगा।
ऐसा कुछ नहीं होता है। आपको अपने साइट के लिए बैकलिंक वगैरह भी जनरेट करना होता है। और ये जो न्यूज़ वाला साइट है, इसके ऊपर ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि दोस्तों ये ट्रेंडिंग टॉपिक के ऊपर ही यहाँ पे हम न्यूज़ पब्लिश करने के बारे में सोच रहे थे और हम वही कर रहे थे। यहाँ पे दोस्तों सिंपली हम सिर्फ पॉलिटिक्स से रिलेटेड ही न्यूज़ पब्लिश करने वाले थे और उसी से रिलेटेड हमने पोस्ट पब्लिश किया। यानी एक महीने का हमने चारों वेबसाइट के लिए पोस्ट पहले से लिख ला के रखा और हर दिन दो तीन चार पोस्ट वहाँ पे पब्लिश कर रहे थे। जब गूगल के बोट आते हैं साइट के ऊपर, वो देखते हैं कि इस साइट के ऊपर कंटिन्यू पोस्ट हो रहा है, तो वो आपके ब्लॉग के पोस्ट को जल्द से जल्द वो प्रमोट करेंगे। यानी प्रमोट करने के बाद ऑटोमेटिक आपके साइट के ऊपर ट्रैफिक वगैरह भी जनरेट होगा। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं कि एक प्रोसेस और है जिसे आपको फॉलो करना है। जब भी आप कोई भी वेबसाइट बनाएं, उस वेबसाइट से रिलेटेड आप जितने भी सोशल मीडिया में है पेज ज़रूर क्रिएट करें, चाहे वो फेसबुक हो, ट्विटर हो, इंस्टाग्राम हो, यूट्यूब हो, सब के लिए आप अकाउंट बना लें। अकाउंट बनाने के बाद उसके ऊपर भी आप लोग शेयर करें। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आप लोग पॉलिटिकल न्यूज़ अपने साइट के ऊपर, ट्रेंडिंग न्यूज़ अपने साइट के ऊपर पब्लिश करते हैं, अगर आप लोग उसे शेयर करते हैं तो आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते हैं कि अगर आपने शेयर किया, किसी को भी शेयर किया, अगर आपका न्यूज़ सही है, सटीक है, तो वो न्यूज़ कितना शेयर किया जाएगा आप इसका अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते हैं। तो बस इसी वजह से न्यूज़ वाली साइट जो होती है वो जल्द से जल्द आपके साइट के ऊपर ट्रैफिक लाने में मदद करती है। अब दोस्तों यहाँ पे मैं बता दूं कि यहाँ पे जो मैं आपको बोल रहा था कि शेयर करना, शेयर करने से दोस्तों क्या होता है कि आपके साइट के ऊपर बैकलिंक जनरेट होगा। आप लोग अपने साइट के ऊपर बैकलिंक जनरेट करने के लिए काफ़ी मेहनत करते हैं, लेकिन दोस्तों आप लोग सोचते नहीं है कि सोशल मीडिया से भी आपके साइट के ऊपर बैकलिंक जनरेट होता है, खास करके फेसबुक और ट्विटर, ये तीन साइट से आप लोग अपने साइट के ऊपर do follow backlink 100% generate कर सकते हैं। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आप लोग इस तरह के प्रोसेस को फॉलो करेंगे तो अपने साइट के ऊपर अच्छा खासा अर्निंग कर पाएंगे। यहाँ पे दोस्तों हमने जो किया, एक एक्सपायरी डोमेन लिया। डोमेन लेने के बाद हमने उसके ऊपर यानी एक महीना का आर्टिकल पहले से हाथ में रखा और तीन चार पोस्ट वहाँ पे हम पर डे पब्लिश करते थे। और साथ ही साथ दोस्तों हमने गूगल एडसेंस के लिए भी अप्लाई किया और मुझे अप्रूवल भी मिला, अर्निंग भी होने लगी और इतनी होने लगी कि मैं आपको क्या बताऊं, लगभग एक महीने के अंदर, एक महीने के अंदर लगभग आपको 300, 400, 500 डॉलर के आसपास, ये दो तीन महीना का वेबसाइट है और एक महीने के अंदर 300, 400, किसी में 200, किसी में 100 और किसी में हमने पे आउट भी ले लिया है। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं कि सारे गूगल एडसेंस अकाउंट का मुझे पिन भी मिल गया, अच्छा खासा अर्निंग भी हो रहा है और साइट भी यहाँ पे रैंक कर रहा है। यानी जितना भी वेबसाइट हमने क्रिएट किया सब के ऊपर अलग-अलग से गूगल एडसेंस का अप्रूवल लिया। जी हाँ दोस्तों, ये हकीकत है, क्योंकि दोस्तों गूगल एडसेंस का अप्रूवल लेना कोई भारी काम नहीं है, बहुत ही आसान काम है। अगर आप अपने साइट के ऊपर मेहनत करते हैं, सच्चे दिल से काम करते हैं तो गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिलेगा। चोरी चमारी नहीं करते हैं, ठगते नहीं हैं, किसी का कंटेंट कॉपी करके अपने साइट के ऊपर नहीं डालते हैं तो आपको 110% अप्रूवल मिलना ही मिलना है। तो फाइनली दोस्तों हमने जो प्रोसेस को फॉलो किया मैं आपको बता दिया। अगर दोस्तों आप लोग इस प्रोसेस को फॉलो करते हैं तो आप लोग जल्द से जल्द blogging की दुनिया में नाम कमा पाएंगे, अपना करियर बना पाएंगे और अर्निंग भी कर पाएंगे। बस आपको यही करना है कि अपने डोमेन को बाय करना है और वो भी आप लोग कोशिश करें यानी एक्सपायर्ड डोमेन बाय करने का, वो भी अच्छा डोमेन बाय करने का, और आप लोग कुछ ट्रेंडिंग टॉपिक कुछ नया करने की कोशिश करें। blogging में दोस्तों काफ़ी कंपटीशन है। अगर दोस्तों आप लोग कुछ नया करने की कोशिश करते हैं तो 110% आपका ब्लॉग भी रैंक करेगा और आपका साइट भी रैंक करेगा। जो भी आप वहाँ पे क्रिएट करेंगे, कुछ भी वहाँ पे आप पोस्ट लिखेंगे तो वो भी इंडेक्स करेगा। लेकिन दोस्तों आपको यहाँ पे नया करने की ज़रूरत है और वही हमने किया और इस पे हमने लगभग 4 से 5 महीना इन्वेस्ट किया, हमने कम्प्लीटली रिसर्च किया, अपने साइट के लिए हमने यूनिक कंटेंट क्रिएट किया लगभग एक महीने का, क्योंकि दोस्तों न्यूज़ वाला साइट है और आपको यहाँ पे अपडेट रहना पड़ेगा। अगर दोस्तों अपने साइट के ऊपर न्यूज़ पब्लिश कर रहे हैं तो आपको दिन भर में 4-5 पोस्ट पब्लिश करना ही करना है। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं कि न्यूज़ वाला साइट बहुत जल्दी रैंक करता है और इसके ऊपर ट्रैफिक भी अंधाधुन आता है। और दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि हो सकता है कि ये चारों साइट के ऊपर मुझे तबूला का भी अप्रूवल मिल जाए, क्योंकि एक महीने के अंदर लगभग आपको एक एक साइट के ऊपर 4 लाख 5 लाख पेज व्यू आ जाता है। जी हाँ दोस्तों, ये हकीकत है। और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको उन सब साइट के बारे में भी थोड़ा सा बताऊंगा, यानी उनका डैशबोर्ड मैं ओपन करके दिखाऊंगा। और साथ ही साथ दोस्तों मैं आपको ये भी बोल दूं कि इन सब साइट को हमने यूट्यूब चैनल के ऊपर नहीं बताया है। काफ़ी लोग बोलते रहते हैं इसराइल भाई को जो ट्रैफिक आता है वो यूट्यूब से आता है, ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। यूट्यूब के ऊपर जो भी साइट हमने बताया है वो सिर्फ ऑफिशियल साइट है और किसी भी तरह का कोई भी अदर साइड हमने नहीं बताया है। जी हाँ दोस्तों, ये हकीकत है, आप लोग वीडियो देख सकते हैं। तो फाइनली दोस्तों आज के इस वीडियो में हमने जो आपको बताया, अगर आप लोग उसे फॉलो करते हैं तो आप लोग blogging की दुनिया में अर्निंग कर सकते हैं, करियर बना सकते हैं, नाम कमा सकते हैं। तो ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और इसी तरह का वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। Thank you for watching.